Hi, welcome to first activity of this particular video. और इस एक्टिविटी में हम जानेंगे कि भाई कोलाइडल सॉल्यूशन किसे कहते हैं। अच्छा, क्या तुम देख के पहचान लोगे कि कोलाइडल सॉल्यूशन कैसे होते हैं? नहीं पहचान पाओगे। चलो अब मैं बताता हूं, आज के बाद तुम जैसे ही कोलाइडल सॉल्यूशन को देखोगे तुरंत पहचान जाओगे कि भैया ये तो कोलाइड है। चलो सबसे पहले मैंने मिल्क लिया है एज एन एग्जाम्पल, और मैं आपको बता दूं कि milk is the very good example of colloidal solution. Milk एक तरीके का कोलाइडल सॉल्यूशन होता है। मिल्क के अलावा ब्लड हो गया, यूरिन हो गया, ये सब कोलाइडल सॉल्यूशन है, ठीक है। तो हमने एज एन एग्जाम्पल मिल्क लिया है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि भाई जितने भी कोलाइड्स होते हैं they all are heterogeneous mixtures. Heterogeneous mixtures यानी मिल्क के पार्टिकल एक दूसरे से परफेक्टली डिसॉल्व नहीं हुए हैं। मिल्क के अंदर होता है फैट, और फैट एक तरीके का ऑयल है, ऑयल किसी से भी डिसॉल्व नहीं होता। क्लियर है? मतलब कोलाइडल सॉल्यूशन एक तरीके के हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स हैं। इससे हमें यह पता चला कि भैया जब कोलाइडल सॉल्यूशन हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स हैं, यानी इनके पार्टिकल्स मिले हुए नहीं हैं, परफेक्टली डिसॉल्व नहीं है, ठीक है, तो है कहां, दिख क्यों नहीं रहे हैं? देखो दूसरी चीज कि भाई जितने भी कोलाइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल्स होते हैं they are too small to be seen by naked eyes. खुली आंखों से हम कोलाइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल्स को नहीं देख सकते हैं। Is it okay? First thing, colloidal solution heterogeneous mixture है। सेकेंड थिंग, कोलाइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल्स बहुत ज्यादा छोटे हैं, हम उन्हें खुली आंखों से नहीं देख पाएंगे, ठीक है भैया। जब हम उन्हें खुली आंखों से नहीं देख पाएंगे तो हमें पता कैसे चलेगा कि कोलाइडल सॉल्यूशन एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है? कैसे पता चलेगा कि इनके अंदर पार्टिकल्स भी हैं? हम क्या करेंगे, हम लाइट को पास कराएंगे, हम लाइट को पास कराएंगे और देखेंगे कि क्या लाइट पास हो जाती है। ये देखो नीचे आप देख पा रहे होगे कि भाई ये बीम ऑफ लाइट पूरे कोलाइडल सॉल्यूशन से पास आउट हो जा रही है। हमें पूरा का पूरा लाइट इस ग्लास के अंदर दिख रहा है। दिख रहा है या नहीं दिख रहा? दिख रहा है या नहीं दिख रहा? बिल्कुल दिख रहा मेरी जान। इस चीज से हमें यह पता चलता है कि इस कोलाइडल सॉल्यूशन के अंदर पार्टिकल्स हैं और यही पार्टिकल लाइट को स्कैटर कर रहे हैं, लाइट को फैला रहे हैं। ये लाइट कैसे फैल रही है? इन्हीं पार्टिकल्स की वजह से। अगर इनके अंदर पार्टिकल नहीं होते तो लाइट अंदर दिखाई नहीं देती, ठीक है। तो कोलाइडल सॉल्यूशन क्या है? First thing, colloidal solutions are heterogeneous mixtures. Second thing, colloidal particles are too small, बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, खुली आंखों से हम इन्हें नहीं देख सकते हैं।
Third one is colloidal solution में जो लाइट का पाथ होता है वो विजिबल होता है, हमें लाइट क्लियरली दिखाई देती है, इनके पार्टिकल्स लाइट को स्कैटर करते हैं। ठीक है, समझ में आया कोलाइडल सॉल्यूशन क्या है? चलो अब पढ़ भी लेते हैं।